नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Prajapati study point YouTube channel में। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी ज्वाइन करना चाहते हैं सरकारी नौकरी तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, अन्यथा आप स्किप कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आपके लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। आप टेंथ पास हैं तो आप इस वैकेंसी में आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसका जो आ, इसके बारे में क्या कुछ है, यानी क्या इसमें एज होनी चाहिए, क्या इसमें क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, और उसके बाद इसमें किस प्रकार से जिसका जो सिलेक्शन होता है उस किस प्रकार से होता है, क्या इसमें जो सैलरी होती है, सारी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं इसी वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो को आप स्किप बिल्कुल ना करें, क्योंकि आप अगर वीडियो को स्किप कर देते हैं तो आपके कुछ समझ आने वाला नहीं है। वीडियो को आपको अंत तक ज़रूर देखना है। चैनल पर नए हैं तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मैं मोटिवेट मिल सके। तो देखिए फ्रेंड्स, ये वैकेंसी है जो इसमें दिया हुआ है कि आपको फॉर्म है वो कब अप्लाई करना है। तो देखिए, ONLINE फॉर्म आपको अप्लाई करना तीस नवंबर से सात दिसंबर तक, तीस नवंबर से सात दिसंबर तक आपको फॉर्म अप्लाई करना है। उसके बाद बात करते हैं कि जो इसमें एंट्री है, यानी टेंथ पास से आपको एंट्री मिलती है। देखिए, क्वालिफिकेशन की भी बात करते हैं, उसके पहले करते हैं ये बैच जीरो वन दो हज़ार इक्कीस का बैच है। देखिए फ्रेंड्स, क्वालिफिकेशन की बात करें इसमें तो इसमें क्या क्वालिफिकेशन है, क्वालिफिकेशन की बात करते हैं यहाँ पर अपन, इसमें दिया हुआ है टेंथ पास। देखिए, आप टेंथ पास होना अनिवार्य है। उसके बाद आपकी पचास परसेंट भी होना ज़रूरी है। टेंथ में आपकी पचास परसेंट होना ज़रूरी है। देखिए फ्रेंड्स, आपके टेंथ में पचास परसेंट होना ज़रूरी है। अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं या आप स्पोर्ट में आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट है, स्पोर्ट का अगर नेशनल लेवल है या कोई भी है फर्स्ट सेकंड थर्ड पर्सन, यानी स्पोर्ट इवेंट में अगर आप है, नेशनल लेवल का आपके पास स्पोर्ट सर्टिफिकेट है तो आपको पाँच परसेंट की यहाँ पर छूट मिल जाती है। तो यहाँ पर आप पैंतालीस परसेंट है। उसके बाद आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं या आपके पास स्पोर्ट का नेशनल इंटरनेशनल लेवल का कोई भी सर्टिफिकेट है तो आप इस में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं जो जॉब की रिक्वायरमेंट है वो कुक और स्टेवार्ड के लिए दी गई है। देखिए, इसमें आप कुक में और स्टेवार्ड में दोनों में आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं एज लिमिट की। देखिए फ्रेंड्स, एज लिमिट 18 से 22, यानी 18 से आप 22 के अंडर में आते हैं तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद देखते हैं कि इसमें जो रिलैक्स रिलैक्सन दिया हुआ है, इसमें पाँच फाइव ईयर का दिया हुआ है। देखिए, बात करते हैं यहाँ पर एस टी एस टी के लिए तो पाँच साल का दिया हुआ है। उसके बाद बात करें ओबीसी के लिए, ओबीसी कैंडिडेट के लिए तीन साल का दिया हुआ है कि यानी जो S, S C S T का कैंडिडेट है वो 22 और 5 27 साल तक इस वैकेंसी में फॉर्म अप्लाई कर सकता है। उसके बाद बात करते हैं ओबीसी का कैंडिडेट है तो ये 25 साल तक इस वैकेंसी में फॉर्म अप्लाई कर सकता है। अगर उसकी 25 के अंदर एज है तो वो फॉर्म अप्लाई कर सकता है। वैकेंसी देखते हैं, वैकेंसी इसमें जनरल के लिए दी गई है 20 वैकेंसी, जनरल के लिए इसमें 20 वैकेंसी दी गई है, ईडब्ल्यूएस के लिए दी गई है 5, उसके बाद ओबीसी के लिए दी गई 14 और एसटी के लिए गई 3, एससी के लिए 8, टोटल वैकेंसी इसमें 50 है, 50 वैकेंसीज इसमें टोटल वैकेंसीज हैं। उसके बाद बात करते हैं, देखिए इसमें पे ग्रेड यानी इसमें सैलरी है वो कितनी मिलती है। सैलरी इसमें मिलती है इक्कीस हज़ार सात सौ प्लस पे। देखिए इक्कीस हज़ार सात सौ से इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर अदर आप बहुत ही आप इसको मान सकते हैं। उसके बाद देखिए इसमें प्रमोशन भी है। उसके बाद प्रमोशन के बाद आप जो सैलरी है वो है सैंतालीस हज़ार छः सौ प्लस इसमें पे ग्रेड भी है। उसके बाद बात करते हैं, देखिए फॉर्म को किस प्रकार आप फॉर्म को अप्लाई किस प्रकार करते हैं। देखिए फॉर्म को आपको अप्लाई किस प्रकार से करना है तो ONLINE आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो डेट है वो एक बार और बता देता हूँ, 30 नवंबर से 7 दिसंबर तक इसमें फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बात करें कि इसमें देखिए फॉर्म अप्लाई करने से पहले आपको टेंथ की मार्कशीट, आपका आधार कार्ड चाहिए, उसके बाद आप डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी लगा सकते हैं। तो ये आप जब ONLINE फॉर्म भरते समय ये आपके पास होने ज़रूरी है। उसके बाद बात करते हैं, देखिए बस ज़्यादा तो कुछ नहीं है, आपका जो एडमिट कार्ड है वो आएगा इसमें परसेंटेज बेस पे। अगर आपका जो परसेंटेज है वो आपका अच्छा होना चाहिए, परसेंटेज बेस पे आपका जो एडमिट कार्ड है वो आने वाला है। उसके बाद इसका जो एग्ज़ाम डेट है वो भी इसमें दिया हुआ है, आपका जो एग्ज़ाम डेट एग्ज़ाम कब होने वाला है तो वो बता देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इसमें दिया हुआ है कि 19 दिसंबर से 25 दिसंबर तक आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। 19 दिसंबर से 25 दिसंबर तक आपका जो है एडमिट कार्ड आ जाएगा। उसके बाद देखिए आपका जो एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम की देखिए इसमें डेट दी हुई है। देखिए यहाँ पर जोन दिए हुए हैं नोएडा और कोलकाता और भुवनेश्वर। भुवनेश्वर में देखिए उड़ीसा जोन आ जाता है, नोएडा में हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान ये कुछ करके आ जाते हैं। आप ऑफिशियल वेब ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके इसके जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसको डाउनलोड कर सकते हैं, या आपको सरकारी रिजल्ट पर भी मिल जाएगा।
तो इसमें जो आपका सिलेक्शन है, उसमें सिलेक्शन प्रोसेस है वो किस प्रकार से होने वाला है। देखिए सिलेक्शन प्रोसेस है वो आपका एग्ज़ाम होगा। एग्ज़ाम को आपके मेरिट के आधार पर एग्ज़ाम में आपको क्वाली एग्ज़ाम क्वालिफाई करना होगा। अगर आप एग्ज़ाम क्वालिफाई कर देते हैं तो उसके बाद आपको पीएफटी के लिए बुलाया जाएगा। पीएफटी वही आपका जो एयरफोर्स Navy के अंदर होता है, यानी रनिंग है, मेडिकल है, पुशअप है। ये देखिए इसमें यहाँ पर दिया हुआ है जो उसका आपका पीएफटी है वो किस प्रकार से होगा। देखिए 1600 मीटर सात मिनट में यहाँ पे, उसके बाद देखिए 20 स्क्वाट्स यानी उठक बैठक 10 पुशअप है। वही जो नॉर्मल होता है लगभग जो एयरफोर्स Navy के अंदर होता है वही आपका पीएफटी होगा। उसके बाद देखिए आपका जो मेडिकल टेस्ट है वो होगा। मेडिकल टेस्ट के बाद आपका डायरेक्ट आपको ज्वाइनिंग मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि मैं इससे भी अच्छा कंटेंट आपके लिए तैयार कर सकूं। जय हिंद, जय भारत।